पानी के लगातार कम हो रहा है इसके पीछे क्या वजलती है देखिए आज हम वजीराबाद बाराज पे खड़े हैं और मैं सिरफ मौखिक तौर पे कह नहीं रहा आपको दिखाने लाया हूँ आप देख सकते हैं मेरे पीछे यमुना नदी है जो सूख गई है और इसलिए सू हर्याना सरकार खटर सरकार ने 120 मिलियन गैलन्स प्रती दिन जो दिल्ली को पानी मिलना चाहिए वो रोख लिया है वो नहीं दे रहे हैं जिसके चलते जो नदी जिसका स्तर कम से कम साड़े साथ फुट और उपर होना चाहिए था आज वो नदी सूख गई है आप रिवर बै कर दिये गाई 1995 के आनुसार जितना पानी को क्रिपय करकर उतना पानी दीजिये आप मानवी आदार पे दिल्ली वालों को पानी दीजिये आज दिल्ली में केवल पूरी दिल्ली में नहीं वलकि प्रधान मंत्री, राष्टपती जहां रहते हैं, उन इलाकों में भी पानी की किल्लत water shortage देखी जा रही है, दिल्ली में त्राहिमाम, त्राहिमाम की स्थिति उत्पन हो सकती है, अगर हर्याना सरकार, खटर सरकार ने दिल्ली वालों के हक का पा हर्यात नहीं मांग रहे हैं, सुप्रीम कोट ने तैग कि इतना पानी रोजाना हर्याना ने दिल्ली को देना है, लेकिन नहीं दे रही हर्याना सरकार, मैं हाज जोड़कर खटर साब से कहता हूं कि आप पानी दिल्ली वालों के दीजे, देखे 120 MGD कम से कम और आना चाहिए जो आज नहीं आ रहा है, जो उन्होंने रोक लिए, जिसके चलते नदी सूख गई है, हर्याना सरकार ने क्या बोला, वहां के मंत्री ने क्या बोला, सचिव ने क्या बोला, मैं उन्हों ये कहना चाहूंगा कि यहां आओ, अपनी आखो से देखो, जूठे बयान मत दो, आक देखो कि नदी सूख गई है, तुमारे घरों में तो पानी आ रहा है, हर्याना में तो मुख्यमंत्री, मंत्री, संत्री, सब के घर में पानी आ रहा है, दिल्ली वालों के घर में पानी नहीं आ रहा है, क्यूंकि नदी सूख गई है, आपने दिल्ली वालों का हग मार लिया हमारा 120 MGD हमें वापिस दो, 70 सरकार, हमारा 120 MGD हमें वापिस दो मैंने आपको बताया, आप देख सकते हैं, यमुना का स्थर, नदी सूख गई है इसका जवाब तो मैंने दे दी आपको सुप्रीम कोट में दिल्ली जल बोड ने याचका दायर करी है और सुप्रीम कोट से यही मांग करी है, कि हर्याना को बोलिए, डिरेक्शन्स दीजिए कि दिल्ली के हका पानी ना मारे और 1995 की दिल्ली की आबादी के हिसाब से 1995 में सुप्रीम कोट ने जो टैय किया था कि इतना पानी दिल्ली को रोजाना हर्याना देगा कम से कम उतना पानी तो दिल्ली वालों को हर्याना देदे मैं यह नहीं कह रहा कि 2021 की आबादी के साब से देदे वो भी बाद में कहेंगे लेकिन आज कम से कम 1995 की आबादी के साब से 1995 में सुप्रीम कोट ने जो ओर्डर हरियाना को दिया था कि इतना पानी रोजाना अपने दिल्ली में समस्य आसा हैً और इसमें प्रदानमंत्री निवास, राष्टपती भवन, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, अंतराष्टी दूतावास ये सारे लाके कवर हो रहे हैं, हर जगा पानी की समस्य आ रही है, जल संकठ हम सब के सर पे मंडरा रहा है, इसलिए मेरी हाद जोड कर विनिती है कि दिल्ली वालों क उसके हक का पानी दे हर्याना सरकार, 120 MGD खटर सरकार दिल्ली वालों का वापिस करें